हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हो आप सभी। सो, आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर टेन का पार्ट टू है। चैप्टर का नेम है हमारे ग्रेविटेशन। इसमें हम बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर टॉपिक पढ़ने वाले हैं, वो है free fall. और जो हमारा gravity होता है जी स्मॉल जी, उसकी वैल्यू भी Find करेंगे। और ऑब्जेक्ट free fall क्या होता है, free fall को लाइफ से कनेक्ट करके थोड़ा समझेंगे। Free fall का बहुत बेसिक सा मीनिंग है भाई। फ्री मतलब किसी चीज़ को आपने पकड़ा और उसे छोड़ दिया, आपने कहा उसे हमने फ्री कर दिया, अब हमसे उससे कोई लेना देना नहीं। मतलब कहने का है किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर से छोड़ दीजिए, वो नीचे आके गिर नीचे आके गिरना स्टार्ट हो जाए। तो मैंने यहाँ से अगर पेन को छोड़ दूँ और यहाँ यहाँ छोड़ दूँ तो ये क्या हो रहा है, मैंने पेन को यहाँ से छोड़ा, मैंने क्या किया, फ्री कर दिया। फ्री कर दिया तो ये क्या हो गई, फॉल हो गई ऑब्जेक्ट। मतलब free fall का मतलब है कि ऑब्जेक्ट का नीचे गिरना, किसी ऑब्जेक्ट का ऊपर से नीचे की तरफ गिरना, that's called free fall. तो चलिए थोड़ा टॉपिक भी देखते हैं और इसे इंटरेस्टिंग मजे के साथ समझते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे क्या है कि ये व्यक्ति क्या हो रहा है, एरोप्लेन से नीचे की तरफ लैंड कर रहा है। मतलब जैसे मैंने अभी पेन वाला आपको बताया ना, आप पेन को छोड़ोगे तो क्या हो रहा है, free fall हो रहा है। ठीक उस तरीके से यह व्यक्ति क्या कर रहा है, नीचे की तरफ गिर रहा है। अब समझिए जैसे ये पेन है, ये नीचे free fall होगी तो क्या होगा, इसमें नीचे की तरफ क्यों जा रही है, क्योंकि एक ग्रेविटेशन फोर्स लगता है एफ, पहली चीज़। अब ये ऑब्जेक्ट जैसे ये व्यक्ति है नीचे आ रहा है, इसका कुछ मास होगा एम, ठीक है। नीचे क्यों आ रहा है, क्योंकि gravity जी क्या है, gravity है, gravity की वजह से नीचे की तरफ आ रहा है। और एक फोर्स लग रहा है एम जी क्या है, टोटल एम और जी को अगर हम मिला देंगे तो ये इसका हो जाएगा वेट। और वेट भी क्या होता है, एक प्रकार का फोर्स। मतलब कहना है कि कहने का ये है कि कोई ऑब्जेक्ट जब गिरती है तो उसमें स्पीड होता है, और जब स्पीड है तो स्पीड क्या है, वी हमारी, ठीक है। अगर जब वेलोसिटी है तो एसेलरेशन होगा, और यहाँ पे एसेलरेशन क्या हो रहा है, जी हो रहा है। एसेलरेशन ड्यू टू gravity की वजह से एसेलरेशन हो रहा है, तो हमारा जी हो गया। मतलब कहने का है कि अगर यहाँ पे जो फोर्स लगेगा उसको क्या कहेंगे हम, एफ बराबर एम जी। ये हमारा बना लेते हैं पहला इक्वेशन, और यहीं से हम Find करेंगे स्मॉल जी की वैल्यू। तो अब बताइए भैया, जब इस पेन को आप छोड़ रहे थे, या देख सकते हैं इस ड्राइंग में हम, यह व्यक्ति क्या हो रहा है, नीचे की तरफ गिर रहा है ना, तो क्या हो रहा है, नीचे ग्रेविटेशन फोर्स काम करता है कि नहीं, जी काम करता है कि नहीं। और पिछले पार्ट में हमने क्या पढ़ा था, एफ बराबर G M M upon R square. हमने ग्रेविटेशन फोर्स का फार्मूला क्या होता है, एफ बराबर जी एम एम अपान में आर स्क्वायर. ये हम बना लेते हैं इक्वेशन टू। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ एम क्या है, कैपिटल एम। भाई पिछले चैप्टर में पढ़ा था भाई, पिछले वाले पार्ट में कैपिटल एम क्या है, मास ऑफ अर्थ, ध्यान रखिएगा। कैपिटल यहाँ यहाँ पे है मास ऑफ अर्थ, और ये स्मॉल एम मान लेते हैं ये जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये क्या हो गया, उसका मास हो गया। ऊपर हमने एम जी लिखा है तो उसका मास तो हमने लिखा है, ये ग्रेविटेशन फोर्स था हमारा, कैपिटल एम मास का था जो हम पिछले पार्ट में पढ़े थे, मास ऑफ अर्थ और मास ऑफ मून। और यहाँ पे इस जो ऑब्जेक्ट है हमारी, जो free fall हो रहा है, जो व्यक्ति ऊपर से नीचे की तरफ गिर रहा है, उसे हम एक ऑब्जेक्ट मान लेते हैं, उसका मास यहाँ पे कैपिटल एम हमने लिखा है पहले इक्वेशन में। अब हम क्या करते हैं, from equation first and second, From equation first and second से। तो क्या करेंगे, G M M upon R square, फिर उसके बाद क्या करेंगे, एम जी। अब यहाँ पे कुछ आपको कॉमन दिख रहा होगा, ये वाला स्मॉल एम स्मॉल एम, ये इससे इससे हो जाएगा कैंसिल। हमारा स्मॉल जी का फार्मूला क्या आ जाएगा, स्मॉल स्मॉल एम से कैंसिल हो गया तो यहाँ बचा G M upon R square. तो हम यहाँ लिखेंगे जी एम अपान में क्या लिखेंगे, आर स्क्वायर. अब यहाँ पे हम थोड़ा समझ लेते हैं ये कैपिटल जी क्या है, ये यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। जी की वैल्यू फिक्स होती है six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। ये पिछले हमने लेक्चर में समझ लिया था, ये हर जगह पे फिक्स होगा, बट gravity जो जी होती है स्मॉल जी, उसकी वैल्यू थोड़ा चेंज होती रहती है, ठीक। अब यहाँ पे कैपिटल एम क्या है, कैपिटल एम है हमारा मास ऑफ अर्थ और नीचे आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप gravity की वैल्यू Find करिए, आपको gravity का फार्मूला दे दिया, बट आपको मैंने जी का वैल्यू, आपको कैपिटल जी का नहीं पता है, या मान लीजिए वो भी पता है तो आपको मास ऑफ अर्थ नहीं पता है, आपको रेडियस नहीं पता है, तो आप कैसे Find कर पाएंगे। तो यहाँ पे नीचे क्या है, कैप स्मॉल जी की वैल्यू Find करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कैपिटल जी की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए, ठीक है, और ये इस एम की, कैपिटल एम की और रेडियस पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने दिया है, देख लीजिए आप, कैपिटल जी का वैल्यू दे दिया है, एम की दे दिया है, आर की दे दिया है। अब हमारा स्मॉल जी का फार्मूला देख सकते हैं यहाँ पे, जी बराबर G M M upon R square. अब इसी इक्वेशन में इन तीनों की वैल्यू को पुट कर देंगे तो हमारा जो स्मॉल जी हम यूज करते हैं 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, डेफिनेटली वो हमारा आ जाएगा। तो चलिए थोड़ा इस वैल्यू को हम पुट करते हैं, पहले फार्मूले को लिख लेते हैं। स्मॉल जी बराबर क्या होता है, जी एम अपान में आर स्क्वायर. कैपिटल जी की वैल्यू क्या है, 6.67, तो स्मॉल जी इक्वल में क्या लिखेंगे यहाँ पे, 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन। और यहाँ पे कैपिटल एम क्या है, mass of earth, mass of earth क्या है, सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर के जी। बहुत ईजी है हमारा, ठीक है। तो यहाँ पर रखेंगे सिक्स इंटू टेन की power twenty four. Okay, so unit नहीं लिख रहा हूँ, यूनिट हम बाद में समझ लेंगे, क्योंकि फाइनली हम जब यूनिट यूनिट का काटते हैं तो वहाँ पे आता है न्यूटन मीटर, वो हमारा जो आएगा जी की वैल्यू अपना metre per second square automatic वहाँ पे आ जाता है। तो ठीक है, यहाँ पे आर की वैल्यू क्या है हमारा, six point four into ten की पावर सिक्स, क्या है, रेडियस है। यहाँ पे लिखेंगे six point four into ten की power six. Okay okay students, तो यहाँ पे नीचे आर का स्क्वायर होता है, मैं इसका थोड़ा सा स्क्वायर कर देता हूँ, हमारी हो जाएगी value six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर।
और हो जाएगा हमारा सिक्स पॉइंट फोर स्क्वायर में है तो इसे टू टाइम्स लिख लेंगे, और मल्टीप्लाई में पावर हमेशा ऐड होता है तो टेन की पावर सिक्स और टेन की पावर सिक्स का मल्टीप्लाई करके पावर ऐड करेंगे टेन की पावर ट्वेल्व। अब इसको थोड़ा कर लेते हैं डिवाइड, टेन की पावर वन जगह यहाँ पे ऊपर से करेंगे टेन की पावर ट्वेंटी फोर में आंसर आएगा टेन की पावर ट्वेंटी ट्वेल्व, ठीक। अब ये क्या है टेन की पावर ट्वेल्व, ये है टेन की पावर इलेवन, ये आपस में एक दूसरे को कर देंगे कैंसिल, तो आ जाएगा टेन की six into six point six seven into ten कर देंगे, ये टेन की पावर इलेवन यहाँ ट्वेल्व में कैंसिल होकर टेन बचेगा, मल्टीप्लाई सिक्स और यहाँ पे है सिक्स पॉइंट फोर और यहाँ पे है सिक्स पॉइंट फोर। यहाँ पे देख सकते हैं वन टू डिजिट बाद डेसिमल है, जब भी ऊपर टू डिजिट टू डिजिट है नीचे भी टू डिजिट है, तो इन दोनों के डेसिमल जब मल्टीप्लाई करेंगे टू डिजिट बाद हो जाएगा, ये दोनों हट जाएंगे। अब लिख सकते हैं हम इक्वल में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन और टेन सिक्स यहाँ पे कर सकते हैं सिक्सटी, और सिक्सटी फोर का मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर से करेंगे तो आएगा फोर जीरो नाइन सिक्स। अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो स्मॉल जी की वैल्यू आएगी नाइन पॉइंट एट। आप इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लीजिएगा और जी की वैल्यू मिलेगी nine point eight metre per second square, और इसी को लिख सकते हैं मीटर पर सेकेंड स्क्वायर को लिखा जाता है नाइन पॉइंट एट मीटर सेकेंड की पावर माइनस टू कर देते हैं। तो दोनों सेम ही हुआ, क्योंकि जब सेकेंड स्क्वायर नीचे में है ऊपर जाएगा तो उसमें माइनस टू की पावर आ जाएगी। तो आई होप आपको free fall पूरा क्लियर हो गया होगा। बहुत ईजी है भाई, free fall में कुछ ज़्यादा है नहीं, बट अपने लाइफ से कनेक्ट कर लोगे तब। कोई ऑब्जेक्ट नीचे से गिरती है, आप खुद गिरा के देख लीजिए, कुछ नहीं पेन ही गिरा के देख लीजिए, उसमें कॉन्सेप्ट लगा लीजिए क्या से क्या होता है, समझ में आ जाएगा। फिर भी कोई डाउट है free fall से रिलेटेड जी की वैल्यू Find करने में तो भाई पूछ लेना। और ये जो कैपिटल जी है, कैपिटल एम आर, जब भी न्यूमेरिकल आता है वैल्यू दी रहती है, बट याद कर लेना भाई, याद करने की कोई खास जरूरत नहीं है, आप जो दो चार क्वेश्चन करोगे ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे यार, इसी पार्ट, इसी भी, इसी चैप्टर के अगले पार्ट पे। तब तक के लिए good bye, take care and thank you so much.